हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर Anju Madam और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज मैं धर्मवीर भारती द्वारा लिखा गया एक यात्रा वर्णन ठेले पर हिमालय के प्रश्न उत्तर चर्चा को लेकर आपके समक्ष उपस्थित हूँ। प्रश्न उत्तर चर्चा के अंतर्गत मैं एमसीक्यू, एसएक्यू और लॉन्ग आंसर टाइप तीनों प्रकार के प्रश्नों की चर्चा कर रही हूँ, साथ ही साथ उसके उत्तर को भी समझाऊंगी। यानी आप यहाँ पर इस पाठ से संबंधित हर प्रकार के प्रश्न को देख पाएंगे। यह प्रश्न उत्तर चर्चा दो भागों में प्रस्तुत की जाएगी ताकि आप सारे प्रश्नों के उत्तर को अच्छी तरह धीरे-धीरे समझ सकें। तो भाग एक के अंतर्गत मैं जिन प्रश्नों की चर्चा करूंगी वे इस प्रकार हैं। देखिए, ठेले पर हिमालय, धर्मवीर भारती, प्रश्न उत्तर चर्चा। प्रश्न एक, लेखक को ठेले पर हिमालय शीर्षक कैसे सूझा? उत्तर देखिए, लेखक के अनुसार यह शीर्षक ठेले पर हिमालय बड़ी ही आसानी से बैठे बिठाए मिल गया। एक दिन लेखक एक पान की दुकान पर अपने एक गुरुजन मित्र के साथ खड़े थे। तभी उन्होंने देखा कि ठेले पर बर्फ की सीलें लादे हुए बर्फ वाला आया। ठंडी चिकनी बर्फ और बर्फ से उड़ते हुए भाप को देखकर वे वे यानी लेखक के मित्र, उसमें खो गए और खोए हुए ही बोले। यानी वे कौन थे? लेखक के मित्र थे। यहाँ पर देखिए मैंने ब्रैकेट में लिख दिया है। क्या बोले? यही बर्फ तो हिमालय की शोभा है। तभी लेखक के मन में यह शीर्षक ठेले पर हिमालय कौंध गया। यानी ये विचार आ गया लेखक के मन में कि शीर्षक क्या होना चाहिए, ठेले पर हिमालय। अगला प्रश्न देखिए, हिमालय की शोभा किसे कहा गया है? उत्तर है, हिमालय की शोभा क्या है? बर्फ है, यानी बर्फ को कहा गया है। प्रश्न देखिए, बर्फ को बहुत नज़दीक से देखने के लिए लेखक कहाँ गए? उत्तर है, बर्फ को पास से देखने के लिए लेखक कौसानी गए। प्रश्न देखिए, नैनीताल से कोसी तक की यात्रा का वर्णन लेखक ने किस प्रकार किया है? अब ये प्रश्न देखिए थोड़ा सा विस्तृत है, यानी इसे हम ऐसे क्यू के अंतर्गत रख सकते हैं। उत्तर, लेखक यह बतलाते हैं कि कोसी तक पहुंचने के लिए पहले नैनीताल से रानीखेत जाना पड़ता है। रानीखेत से मजकाली के दुर्गम मोड़ों को पार करते हुए एक रास्ता कोसी जाता है। यह रास्ता काफ़ी कष्टप्रद, सूखा तथा कुरूप है। सिर्फ सूखे भूरे पहाड़ हैं। पानी का कहीं नामो निशान न होने के कारण हरियाली का भी अभाव है। ढालों को काटकर टेढ़े मेढ़े खेत बना दिए गए हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न, बस में सवार सभी यात्रियों के चेहरे क्यों पीले पड़ गए थे? उत्तर है, नैनीताल से कोसी तक का रास्ता भयानक मोड़ों से भरा है। मझखाली के टेढ़े मेढ़े रास्ते पर अल्मोड़े का एक नौसिखिया और लापरवाह ड्राइवर के कारण बस के सभी यात्री भय से पीले पड़ गए थे। क्योंकि ये तो पहाड़ी रास्ता है और पहाड़ी रास्ता कैसा होता है? टेढ़ा मेढ़ा होता है, बहुत मोड़ होती है और अगर ड्राइवर जो नौसिखिया हो यानी नया नया सीखा हुआ और लापरवाह हो तो यात्रियों की तो जान ही निकल जाती है। तो यहाँ पर भी यही हाल हुआ है। प्रश्न देखिए, कोसी पहुंचकर लेखक की मुलाकात किनसे होती है? उनके साथ और कौन आया था? उत्तर देखिए, कोसी में लेखक की मुलाकात शुक्ल जी से हुई। उनके साथ थे शहर के मशहूर चित्रकार मिस्टर सेन। प्रश्न देखिए, शुक्ल जी तथा मिस्टर सेन के बारे में कुछ पंक्ति लिखें। अब यहाँ पर आपको शुक्ल जी और मिस्टर सेन के बारे में कुछ लिखना है, तो क्या लिखेंगे देखिए, शुक्ल जी प्रसन्नचित्त व्यक्तित्व के स्वामी हैं। उनके चेहरे पर कभी थकान या सुस्ती नहीं रहती है। वे अत्यंत उत्साही हैं। उनके उत्साह को देखकर लेखक की सारी थकान समाप्त हो जाती है। कौसानी आकर हिमालय देखने का उत्साह उन्होंने ही लेखक के मन में भरा है। आप लोगों ने भी देखा होगा कि कुछ कुछ लोग इतने उत्साही होते हैं कि उनके उत्साह को देख करके जो निरुत्साही व्यक्ति होते हैं उनका भी उत्साह बन जाता है, यानी उनमें भी उत्साह आ जाता है। ऐसे बहुत सारे लोग हमारे समाज में पाए जाते हैं। आप लोगों ने अपने घरों में भी देखा होगा कि सभी लोग बुझे बुझे से बैठे हुए हैं, लेकिन तभी कोई व्यक्ति ऐसा आता है जो उत्साह से भरा होता है और सब में मानो जोश भर देता है और सभी जो है खुशी खुशी हर काम को करने लगते हैं। तो ऐसे ही थे शुक्ल जी। उन्हें देख करके लेखक के मन में उत्साह का संचार होता है। मिस्टर सेन दुबले पतले शरीर के, सांवला चेहरा, एमिल जोड़ा सी दाढ़ी, ढीला ढाला पतलून पहने, कंधे पर ऊनी जर्किन और बगल में लटकता हुआ थर्मस या कैमरा या वाइना कूलर है। उनकी चाल अटपटी है। उनकी कृतियों पर अकादमी से पुरस्कार मिला। वह हृदय से काफ़ी मीठा है। प्रश्न देखिए, बस पर सवार लेखक के साथ बहने वाली किस नदी का जिक्र किया है? यानी बस पर सवार लेखक ने साथ में जो नदी बह रही है उस कौन सी नदी है उसका जिक्र किया है? उत्तर है कोसी नदी का। प्रश्न देखिए, कोसी से जब बस चली तो रास्ते का दृश्य कैसा था? उत्तर देखिए, कोसी से जब बस चली तो सारा दृश्य काफ़ी खूबसूरत हो गया। सुडौल पत्थरों पर कोसी नदी कलकल करती हुई बह रही थी। रास्ते के किनारे छोटे छोटे सुंदर गांव बसे दिख रहे थे और साथ ही हरे मखमली खेत को देखकर मन आनंद से भर जा रहा था। यानी पहला जो रास्ता था, उन्होंने जिस रास्ता को उन्होंने कोसी तक तय किया वो रास्ता काफ़ी भयानक मोड़ों को पार करता हुआ वो रास्ता था। लेकिन जब कोसी से कौसानी के लिए बस चलती तो वहाँ का दृश्य एकदम विपरीत था। वह दृश्य बहुत ही सुंदर था। नदियाँ बह रही थी कलकल करते हुए, रास्ते के किनारे जो है हरे मखमली खेत थे, तो इतना सुंदर नज़ारा दिखाई दे रहा था। प्रश्न देखिए, सोमेश्वर की घाटी कैसी है? उत्तर है, सोमेश्वर की घाटी बहुत ही सुंदर और हरी भरी है। कलकल बहती कोसी नदी, किनारे के छोटे छोटे गांव तथा हरी मखमली खेत मन को मोह लेने वाले हैं।
प्रश्न देखिए, ज्यों ज्यों बस आगे बढ़ रही थी त्यों त्यों लेखक का मन निराशा से क्यों भर रहा था? उत्तर, कोसी से बस चलकर 18 मील तक चली आई और वहाँ से कौसानी सिर्फ छः मील रह गई थी। यानी कोसी से जो बस चली उसने 18 मील का रास्ता तय कर लिया, वहाँ से अब कौसानी कितना मील है? छः मील है। तो लेखक ने देखा कि जो सौंदर्य कौसानी के बारे में सुना था उस अतुलित सौंदर्य का कहीं नामो निशान कहीं दिख नहीं रहा था। यही कारण है कि लेखक के मन में निराशा बढ़ रही थी। तो लेखक ने कौसानी के बारे में जो सुन रखा था, वहाँ के अतुलित सौंदर्य को के बारे में सुन रखा था, वो सौंदर्य उन्हें कहीं दिखाई नहीं दे रहा था, इसलिए उनका मन में जो है निराशा घर कर रही थी। प्रश्न देखिए, गांधी जी ने कौसानी के बारे में क्या कहा था? उत्तर है, गांधी जी ने कहा था कि स्विट्जरलैंड का आभास उन्हें कौसानी में हुआ था। यहाँ पर उन्होंने अनासक्ति योग लिखा था। प्रश्न देखिए, कौसानी कहाँ बसा हुआ है? उत्तर है, सोमेश्वर की घाटी के उत्तर में ऊंची पर्वतमाला के बिल्कुल शिखर पर कौसानी बसा हुआ है। प्रश्न है, बस कहाँ जाकर रुकी? उत्तर है, बस कौसानी के अड्डे पर जाकर रुकी। वहाँ पर छोटा सा बिल्कुल उजड़ा सा गांव है, बर्फ़ का कहीं नामो निशान नहीं है। प्रश्न देखिए, बिल्कुल ठगे गए हम लोग, ये पंक्ति आपके पाठ से ली गई है और इसी पर आधारित प्रश्न क्या है, लेखक को ऐसा क्यों लगा? उत्तर है, लेखक और उनके मित्र ने बर्फ़ देखने के लिए नैनीताल से कौसानी तक की कष्टप्रद यात्रा बस से बड़े ही उत्साह से किया। यद्यपि नैनीताल से कोसी तक की बस यात्रा काफ़ी कष्टप्रद तथा भयावह थी, कोसी से कौसानी तक सफ़र अच्छा था। कौसानी बस अड्डे पर उन्होंने देखा एक उजड़ा सा छोटा सा गांव, जिस बर्फ़ को देखने की इच्छा हृदय में हिलोरे ले रही थी, वह बर्फ़ का कहीं नामो निशान न था। यह सब देखकर लेखक को लगा कि जैसे वे ठगे गए हों। यानी जिस उम्मीद से वे कौसानी गए थे कि बर्फ़ देखेंगे, परंतु जब बस कौसानी बस अड्डे तक पहुंचती है तो कहीं भी बर्फ़ का नामो निशान नहीं दिखाई देता है, एक उजड़ा सा गांव दिखाई देता है। तो इससे लेखक को लगता है कि मानो उन्हें किसी ने ठग लिया, यानी झूठ बोला। प्रश्न देखिए, लेखक पत्थर की मूर्ति की तरह कब स्तब्ध खड़े रह गए? उत्तर है, खिन्न मन से लेखक ने बस से उतरते ही सामने की घाटी में फैले अपार सौंदर्य को देखा कि वे पत्थर की मूर्ति की तरह स्तब्ध रह गए। तो आज के वीडियो में मैं इतने ही सारे प्रश्नों की चर्चा कर रही हूँ। बाकी बचे हुए प्रश्न की चर्चा अगले वीडियो में भाग दो के अंतर्गत मैं करूँगी। तो इस वीडियो को देखने के साथ ही साथ आप अगले वीडियो को भी अवश्य देखें, ताकि इस पाठ से संबंधित प्रत्येक प्रश्न के उत्तर को आप अच्छी तरह से भली-भांति जान सकें। तो वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में शेयर करें और जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आपसे अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी ठेले पर हिमालय पाठ के प्रश्न उत्तर चर्चा के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।